हेलो फ्रेंड्स, थांक्स फॉर सपोर्टेंग हमारी वीडियो आप तक सबसे पहले पहुचे उसके लिए आप हमारी चैनल को सब्सक्राइब कीजे और बेल आइकन बटन को दबाना ना भूलिए आप हमारी सबी वीडियो को शुरू से लास्ट तक पुरा देखिए क्योंकि रेसिपी से जुड़े कुछ टिप्स और ट्रिक्स भी हम अपनी वीडियो के बीच में आपसे शेयर करते हैं आज हम आपसे शेयर करने जा रहे हैं व्रत के दिनों में बनने वाले चीले की आसान ची रेसिपी ये रेसिपी बहुत ही जटपट और बहुत ही कम घी में बनके तैयार हो जाती है hvis photo isे और खाने में भी बहुत ही स्वादिश्ट होती है चलीं देखते हैं किस तरह से बनाना है सबसे पहले एक बोल में हम ले लेंगे एक कप सिंघाड़े का आटा आप चाहें तो कोटू के आटे का इस्तमाल भी कर सकते हैं अब हम इसमें डाल देंगे पारी कटी हरी मिर्च और यहां हम ले लेंगे तीन चदाई कप महीन का दुकस किया हुआ खीरा लगबग आधा खीरा है यह हमारे पास इसे भी इसमें डाल देंगे आप चाहें तो खीरे की जगा पे कदुकस किये हुए आलू या कदुकस करी हुई लौकी का इस्तमाल भी कर सकते हैं और साथ ही हम इसमें डाल देंगे नमक आपके टेस्ट के हिसाफ से अब हम इसमें डाल देंगे आधा चुड़ा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर और इन सब को अच्छे से मिक्स कर लेंगे यह चीला बहुत ही टेस्टी होता है और बहुत ही क्रिस्पी भी बनता है अब हम इसमें डाल देंगे पानी धीरे-धीरे करके पानी डालेंगे और इसे मिक्स कर लेंगे और इसका एक बैटर बना लेंगे स्मूध बैटर बना लेंगे ध्यान रखियों इसमें एक भी लंप्स ना रहें यह दिखिए यहां पर यह हमने एक बैटर त्यार कर लिया है और धीरे धीरे करके हमने इसमें तीन चताई कप पानी इस्तमाल कर लिया है और अब हम ले लेंगे एक तवा और उसे कर लेंगे गरम और यह जो बैटर है इसे एक बार मिक्स करके हम इसे इससे अपने चीले बना लेंगे और एक कल्ची बैटर लेके हम गरम तवे पे डाल देंगे गैस को हमने मीडियम रखा है और इसे अच्छे से फैला देंगे बहुत पतला हमें नहीं करना है और ना ही बहुत मोटा रखना है इस थरह से बैटर को पूरे में फैला दीजिए और अब हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा देसी की हम इसे नॉन स्टिक तवे पर बना रहे हैं तो यह बहुत ही कम घीमे बनकी तयार हो जाएगा और इस चीले के उपर भी हम थोड़ा सा देसी की डाल देंगे और मीडियम आज पर हम इसे कुक करेंगे यह देखिए जब आपको दिखेगा कि यह जो इसकी साइड है वह हलकी हलकी कुक होने लगी है तब हम गैस को तीमा कर देंगे और साइड से निकालते हुए इस चीले को हम पलट लेंगे यह देखिए यह अच्छे से एक तरफ से सिख गया है अब दूसरी तरफ से भी हम इसे सेक लेंगे और लेकिन दूसरी तरफ से हम इसे धीमियाज पर सेक लेंगे जिससे कुर्कुरा हो जाएगा और वापस यही से एक बाद पलट के हम इस पर वापस से थोड़ा सा घी लगा देंगे और पलट कर इस तरफ से भी अच्छे से से शेख लएंगे यह दिखिए यह जो चीला है हमारा यह धो तरफ से अच्छे से शेख गया है आप अपने हिसाब से इसे कम या जादा सेख सकते हैं, तो ये चीला एकड़म तयार है, चलिए इसे निकाल लेते हैं, तो ये लिजे, ये तयार हो गया है, चटपट और आसान तरीके से बनने वाला सिंगाडे के हाटे का चीला, आप इसे वरत में दही के साथ, और कुछ खीर आलू या लौकी किसी भी चीज का इस्तमाल करते हैं, तो उसका पानी फेके नहीं, उसका पानी भी इसी चीले के लिए इस्तमाल कर लें, तो आप इस रेसिपी को बनाएए और इंजोई कीजे, और अगर आपको हमारी रेसिपी स्पसंद आ रही हैं, तो निन लाइक कीजे, हमारी वीडियोस को शेर्द कीजे थैंक्स पर वाचेंग